नमस्कार आप देख रही हैं बॉली फ्राई बॉली विडेक्टर सुशान सिंग राजपूत के निदन से अभी लोग उबर ही नहीं पाए कि एक और दुख्द ख़वर सामने आ रही है सशान की दरही मराठी फिलम इंडस्री के जाने माने अक्टर आशुतोष बाकरे ने आत्म हत्या कर ली है 32 बर्शी आशुतोष ने महाराश्टर के नंदेड में स्थित अपने गर पर 29 जुलाई को फांसिल गाकर खुद कुशी की आशुतोष के ससाइड के पीशे की वज़ा भी डिप्रेशन ही बताई जा रही है उनके निदन से पूरी फिलम इंडस्टरी शोक में है आशुतोष बाकरे मराठी फिलम अब नेत्री मियूर देश मुख के पती थे आशुतोष के इस कदम से पूरे परवार पर दुखों का पहाँ तूटा है हालांकि अभी तक ये बात साफ नहीं हुई है कि उन्होंने आखिर किन कारणों से ये कदम उठाया पुलिस के मताबिक आशुतोष के माता पिता जब बुदवार को दुपहर गनेश नगरे इलाके के फ्लैट में आई तो उन्होंने वनेता का शव फंदे से लटका पाया जिदेखते ही उनके होश उट गए पुलिस सदकारी के अंसार अपनेता पिछले दिनों से कथित रूप से डिप्रेशन में थे फिलहाल मामले की जांच की जा रही है आपको बता दें कि आशुतोष बाकरे ने बाकर और इचार ठरला पका जैसी फिल्मों में काम किया है उन्होंने साल 2016 में एक्टरेस मियूरी देशमुक से शादी की थी दोनों अपनी शादी शुदा लाइफ में काफी खुश थे बहीं अब लॉकडाउन के दुरान अपनी पती के साथ ही नंदेड स्थ अपने गर पर रह रहे थे गोर तलव है की 14 जून 2020 को बॉलिवूड एक्टर सुशान सिंग राजपूत ने भी 34 पर्श की उमर में आत्म हत्या कर ली थी मंबई पलिस के मताबिक सुशान देड नुवंबर 2019 से डिप्रेशन में थे और मंबई के ही एक डॉक्टर से उनका इलाज चर रहा था हाला कि अब उनके पिता केकी सिंग ने इस मामले में बड़ा कदम उठाते हुए पटना के रजीब नगर थाने में एफ़ाइर दर्ज कराया है जो एफ़ाइर उन्होंने सुशान की गल्पेंड रिया चकरवर्ती और उनके परवार के खिलाफ करवाई है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही और पड़ी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए